दोस्तों, इस चेहरे को तो आप जानते होंगे, इनका नाम है शंकराचार्य स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती। इन्हें हिंदू समुदाय का सबसे बड़ा शंकराचार्य माना जाता है। पुरी के शंकराचार्य हैं और गालिबन ये 148वें शंकराचार्य, एक सौ पैं-, एक सौ पैंतालीसवें शंकराचार्य हैं। अब आप सोच सकते हैं कि कितने बड़े हिंदू समुदाय के ये शंकराचार्य हैं। इन्होंने 22 जनवरी को जो राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है उसमें जाने से इनकार कर दिया है। इनका यह कहना है कि मैं वहां जाकर क्या करूंगा, वहां पर मोदी जी होंगे, मोदी जी उस मंदिर की मूर्तियों को छुएंगे और वो जो है उसका उद्घाटन करेंगे और मैं वहां पर क्या तालियां बजाता रहूंगा। ये बात कही है स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती ने। इन्होंने साफ-साफ कह दिया कि मैं प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाऊंगा क्योंकि वहां मेरे जाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। वहां पर क्या हमारा काम सिर्फ ताली बजाना है? इनका यह कहना है कि कहीं ना कहीं एक तो दो चीजें इससे सामने आ रही है। क्या स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती को प्रधानमंत्री मोदी के मूर्ति को छूने से प्रॉब्लम है? एक बात तो यह सामने आएगी। दूसरी बात ये जो मुझे अहम लगती है और मुझे लगती है कि ये बातें सही हो सकती है, वो ये कि क्या स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती को इस बात से मसला है कि प्रधानमंत्री मोदी जी राम मंदिर को एक सियासी समारोह बना रहे हैं और उससे अपना सियासी मफाद ले रहे हैं, कहीं ना कहीं राम मंदिर पर सियासत हो रहा है। क्या ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है? एक बड़ी बात स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती ने जो कही वो ये कि कहीं ना कहीं जो भी कहा जा सकता है मंदिर है, जो भी ऐसी जहां आस्था से जुड़ी हुई चीजें हैं, क्या वजह है कि उसे जो है एक पर्यटक स्थल बना दिया जा रहा है? यह भी एक बड़ी बात हो सकती है। आइए पूरी खबर जानते हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया इसको लेकर के क्या कुछ, अ, खबरें चला रही है। आज तक ने भी इस न्यूज को कवर किया है और जो खबरें सामने आ रही है वो इस तरह से है। आप देख सकते हैं कि अयोध्या में 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जिसे लेकर जोर शोर, आ, जोर शोर से तैयारियां की जा रही है। इस समारोह का भव्य को भव्य बनाने के लिए, आ, इस समारोह, समारोह को भव्य बनाने के लिए यूपी सरकार और अयोध्या प्रशासन दमखम से जुटा हुआ है। राम मंदिर का प्रथम तल बनकर तैयार है, जिसे सजाया संवारा जा रहा है। पीएम मोदी को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में मुख्य यजमान के रूप में आमंत्रित किया गया है। मुख्य यजमान कौन है भैया? प्रधानमंत्री मोदी जी, कोई शंकराचार्य नहीं है। यानी इस बात की पूरी संभावना है कि प्रधानमंत्री अपने हाथों से ही रामलला की मूर्ति को गर्भगृह में सिंहासन पर विराजमान करेंगे। ये काम कौन करेंगे? देश के प्रधानमंत्री। एक सेकुलर मुल्क के प्रधानमंत्री एक मंदिर में राम लला की मूर्ति को गर्भगृह में सिंहासन पर विराजमान करेंगे। जबकि ये काम कौन कर सकता था? बेहतर फैसला किसका होता? बेहतर तरीका कौन होता? कोई शंकराचार्य होते, कोई पंडित जी होते, लेकिन नहीं, मोदी जी खुद से करेंगे। क्यों भैया? क्योंकि मोदी जी का नाम जो है, चेहरा जो है वो पूरे भारतवर्ष में पहुंचना चाहिए ना। 2024 में लोकसभा चुनाव है तो चुनाव से पहले लोगों को इसके बारे में जानकारी मिलनी चाहिए ना कि मोदी ही वो शख्स है जिसने Ram Mandir बनवाया, वरना किसकी मजाल। आप देखिए कि इसको लेकर, इसे लेकर ओडिशा के जगन्नाथपुरी मठ के शंकराचार्य स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती ने विरोध जताया है। उन्होंने बुधवार को रतलाम में बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि वह 22 जनवरी 2024 को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान में शामिल होने के लिए अयोध्या नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। जी हां, अयोध्या नहीं जायेंगे। रत, रतलाम में त्रिवेणी तट पर हिंदू जागरण सम्मेलन को संबोधित करने आए शंकराचार्य निश्चलानन्द ने मीडिया से बातचीत में कहा कि मोदी जी लोकार्पण करेंगे, मूर्ति को स्पर्श, मूर्ति का स्पर्श करेंगे तो मैं वहां तालियां बजाकर जय जयकार करूंगा क्या? मेरे पद की भी मर्यादा है। Ram Mandir में मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा शास्त्रों के अनुसार होनी चाहिए। ऐसा आयोजन मैं, ऐसे आयोजन में मैं क्यों जाऊं? तो ये बड़ी बात है दोस्तों। अब देखना यह है कि क्या कुछ इसको लेकर के आगे खबरें सामने आती है। आपको बता दें कि ये एक बड़ा मामला सामने आ गया है और इसमें जिस तरह की राजनीति हो रही है वह नहीं होनी चाहिए। Ram Mandir ट्रस्ट की ओर से मिले निमंत्रण के बारे में शंकराचार्य स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती ने कहा कि मुझे जो आमंत्रण मिला है उसमें लिखा है कि आप और आपके साथ सिर्फ एक व्यक्ति आयोजन में आ सकता है, इसके अलावा हमसे किसी तरह का अब तक संपर्क नहीं किया गया है, जिस कारण मैं आयोजन में नहीं जाऊंगा। उन्होंने कहा कि Ram Mandir पर जिस तरह की राजनीति हो रही है वह नहीं होनी चाहिए। इस समय राजनीति में कुछ सही नहीं है। पुरी के शंकराचार्य में धर्मस्थलों पर बनाए जा रहे कॉरिडोर को, कॉरिडोर की भी आलोचना की है। स्वामी निश्चलानन्द सरस्वती ने कहा है कि आज सभी प्रमुख धर्म स्थलों को पर्यटन स्थल बनाया जा रहा है। इस तरह इन्हें भोग विलासिता की चीजों को जोड़ा जा रहा है जो ठीक नहीं है।